श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। हम आज आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं कि फुलेरा दूज कब है, फुलेरा दूज क्यों मनाए जाते हैं और फुलेरा दूज पर किए जाने वाले कुछ खास उपाय के बारे में। वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। चलिए जान लेते हैं फुलेरा दूज क्यों मनाए जाते हैं। जब वृक्ष और पुष्प राधा रानी की उदासी से सूखने लगे थे, जब श्री कृष्ण राधा रानी से मिले तो प्रकृति एक बार फिर मुस्कुरा उठी। जब भगवान विष्णु ने एक फूल तोड़कर राधा रानी के ऊपर फेंका तो गोपियों ने भी इस ऐसा ही किया। इस चलते प्रतिवर्ष फुलेरा दूज मनाई जाती है और इस दिन भक्तों फूलों की होली भी खेलते हैं। साल फुलेरा दूज की तिथि की शुरुआत आज यानी कि 21 फरवरी 2023 सुबह नौ बजकर चार मिनट पर हो रही है और इसका समापन 22 फरवरी 2023 को सुबह पाँच बजकर फिफ्टी सेवन मिनट पर होगा। उदय तिथि के अनुसार इस साल फुलेरा दूज 21 फरवरी 2023 यानी कि मंगलवार को मनाए जाएंगे। फाल्गुन दूज के दिन होती है राधा कृष्ण की पूजा। फाल्गुन माह के शुक्ल पक्ष की द्वितीया तिथि के दिन फुलेरा दूज का पर्व मनाया जाता है। इस दिन भगवान श्री कृष्ण और राधा रानी का पूजन किया जाता है। हिंदू धर्म में फुलेरा दूज का विशेष महत्व बताया गया है और इस दिन से ही रंगों का त्यौहार होली की शुरुआत हो जाती है। फुलेरा दूज हर साल फाल्गुन माह के शुक्ल पक्ष की द्वितीया तिथि को मनाए जाते हैं और इस बार यह तिथि 21 फरवरी को पड़ रही है, जिसका मतलब है कि 21 फरवरी को फुलेरा दूज का पर्व मनाया जाएगा। ये दिन भगवान श्री कृष्ण और माँ राधा रानी को समर्पित की जाती है। इस दिन विधि विधान से इनका पूजन किया जाता है। कहते हैं कि फुलेरा तीज के दिन राधा कृष्ण की पूजा करने से सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती है। फुलेरा दूज पर पूजा पाठ कैसे करने चाहिए? सबसे पहले बता दें कि फुलेरा दूज की पूजा गोधूली बेला में की जाती है, इसलिए पूजा से पहले शाम के समय स्नान आदि करके स्वच्छ वस्त्र पहने और भगवान श्री कृष्ण एवं माँ राधा रानी को नए वस्त्र पहनाकर तैयार करें। इसके बाद उन्हें फूलों की माला पहनाएं और गुलाल लगाएं। इस दिन राधा कृष्ण के गुलाल लगाना शुभ माना जाता है। फिर मिश्री एवं सफ़ेद मिठाई का भोग लगाएं। फुलेरा दूज के पीछे एक कहानी है। क्या पौराणिक कथा के अनुसार व्यवस्थाएं के कारण भगवान श्री कृष्ण कई दिनों से राधा रानी जी से मिलने वृंदावन नहीं आ रहे थे। राधा के दुखी होने पर गोपियों भी श्री कृष्ण से रूठ गई थी। राधा के उदास होने के कारण मथुरा के वन सूखने लगे और पुष्प मुरझा गए। वनों की स्थिति के बारे में जब श्री कृष्ण को पता चला तो वो राधा से मिलने वृंदावन पहुँचे। श्री कृष्ण आने से राधा रानी खुश हो गई और चारों ओर फिर से हरियाली छा गई। कृष्ण ने खेल रहे पुष्प को तोड़ लिया और राधा को छेड़ने के लिए उन पर फेंक दिया। राधा ने भी ऐसा ही श्री कृष्ण के साथ किया। ये देखकर वहाँ पर मौजूद गोपियों और ग्वालों ने भी एक दूसरे पर फूल बरसाने शुरू कर दिए। कहते हैं कि तभी से हर साल मथुरा में फूलों की होली इसी दिन खेली जाती है। अभी हम आपको बताने जा रहे हैं फुलेरा दूज पर किए जाने वाले कुछ खास और अचूक उपाय के बारे में। शिव महापुराण कथा के अनुसार फुलेरा दूज और धतूरे का विशेष उपाय करके आप लोग मनोकामना पूर्ण कर सकते हैं। फुलेरा दूज के दिन एक धतूरा हल्दी में भिगोकर महादेव के शिवलिंग पर अपने मन की अभिलाषा करके समर्पित करने से बाबा आपकी मनोकामना शीघ्रता से पूर्ण कर देते हैं। अगर शादी के लिए जिन बच्चों का विवाह नहीं हो पा रहा है, वो फुलेरा दूज के दिन पांच बेलपत्र, पांच समीपत्र और एक धतूरा अपनी हथेली पे रख ले। अपनी मन की कामना करके इसको अशोक सुंदरी वाले स्थान पे समर्पित कर दें। मन की अभिलाषा बाबा तीन महीने में जरूर पूर्ण कर देंगे। व्यापार के लिए अगर जिन व्यक्तियों के व्यापार अच्छे से नहीं चल रही, ध्यान से दीजिएगा इन बातों पर। अगर महाशिवरात्रि के दिन रात 12 बजे शिवलिंग के ऊपर चढ़ी हुई एक धतूरे को आप किसी कारणवश सुबह चार बजे से पहले अपनी व्यापार वाली जगह नहीं बांध पाए तो उसे धतूरे को फुलेरा दूज वाले दिन अपने व्यापार दुकान वाले स्थान पे बांध देने से जीवन में कभी व्यापार नीचे नहीं जाती है, ऊपर हमेशा बढ़ते ही चले जाती है। इस उपाय के लिए आपको चाहिए अमर बेल के सात टुकड़े, सात कमल गट्टे, गाय का दूध, सात बेलपत्र, सात समीपत्र। बेलपत्र के पेड़ के नीचे महादेव भगवान के शिवलिंग का निर्माण करना है। एक घी का दिया लगा दे शिवलिंग के सामने, विधि विधान से पूजा अर्चना कर दे और सब सामग्री भी समर्पित कर दीजिए। जब तक दिया ठंडा न हो जाए तब तक वहीं बैठिए। दिया में इतना ही घी डालिए जितना देर आप पूजन कर ले। जब दिया ठंडा हो जाए तो कमल गट्टे और अमर बेल के टुकड़े उठा लीजिए। शिवलिंग का विसर्जन जल में कर दीजिए। इसके बाद कमल गट्टे और अमर बेल को घर ले आए। उसे लाल कपड़े में बांधकर कुबेर भंडारी महादेव या कुबेरेश्वर महादेव का नाम याद करके अपने व्यापार वाली जगह में कहीं भी रख दे। दो से अढ़ाई महीने में बाबा कुबेर भंडारी आपका भंडार भरना चालू कर ही देंगे। एक बात का विशेष ध्यान रखिएगा कि पहले शिवलिंग का विसर्जन करना है, उसके बाद ही कमल गट्टे और अमर बल को घर लाना है। व्यक्ति कर्ज से बहुत ज़्यादा परेशान है, वो कर्ज मुक्ति के लिए भी फुलेरा दूज के दिन ये आसान सी उपाय करें। बेलपत्री की पेड़ के नीचे मिट्टी का शिवलिंग बना लें। ध्यान दीजिएगा, बेलपत्री का पेड़ के नीचे एक मिट्टी का शिवलिंग बनाना है। एक धतूरे को हल्दी में भिगोकर उस शिवलिंग पे समर्पित कर दे। एक धतूरे लेना है जिसमें हल्दी भिगोना है, उसको शिवलिंग पर समर्पित कर देना है। अपनी कामना हमेशा करते रहना है। उसी हल्दी को एक बिंदी अपने साथ में रुमाल में लगा के ले आए और अपने व्यापार वाली जगह पर रख लेना है। कर्ज धीरे धीरे उतर जाएगा, लक्ष्मी की वृद्धि होना शुरू हो जाएगा। जिन लोगों के अस्थमा या मिर्गी है, वो लोग फुलेरा दूज के दिन ये आसान सी उपाय कर ले। फुलेरा दूज के दिन धतूरे की जड़ ले आए, थोड़ी सी जड़ को अच्छे से धोकर घिस ले और शिवलिंग के इसे लेपन कर दीजिए। थोड़ी सी जड़ जो शिवलिंग के ऊपर चढ़ा दीजिए, एक लोटा पानी चढ़ा दीजिए। अब इस जड़ को लेकर घर आए। जिस व्यक्ति को अस्थमा या मिर्गी की बीमारी है, उसे फुलेरा दूज के दिन धतूरे के जड़ दोपहर के समय तीन से चार बार सुखा दीजिए। दोनों ही रोग से मुक्ति मिलना शुरू हो जाएगा। जो लोग बहुत ज़्यादा रोग मुक्ति से परेशान हैं, वो रोग मुक्ति के लिए एक आसान सा धतूरे का ही उपाय कर ले। एक धतूरा भगवान के शिवलिंग पे समर्पित करें और पांच बेलपत्री नंदी भगवान को समर्पित करें। बाबा से अपने स्वास्थ्य के लिए निवेदन करें। कितना भी बड़ा रोग हो, वो आगे नहीं बढ़ेगा और बीमारी रोग सब दूर हो जाएगा। एक कलश में जल भर के उसमें थोड़ा सा दूध और शहद डाल लें। इस कलश में जल को तीन जगह समर्पित करना है। सबसे पहले थोड़ा सा जल शिवलिंग पे समर्पित करें, फिर थोड़ा सा जल नंदी पे समर्पित करें और अंतिम में बेल पे पत्री के पेड़ के नीचे जल को हाथ में ले लें और सिंचन करें। बेलपत्र के पेड़ के नीचे सीधे कलश ले जल नहीं डालना है। महादेव जी का स्मरण करते हुए जल समर्पित करें। धीरे धीरे रोग से मुक्ति मिल जाती है। जिन बच्चों को दाद खाद खुजली के लिए परेशान है, वो ये आसान सी उपाय करें। एक लोटे में जल ले, उसमें एक धतूरा और थोड़ा सा चंदन डाल दे। ध्यान दीजिएगा, एक लोटा जल लेना है, उसमें एक धतूरा का फल डालना है, थोड़ा सा चंदन डाल लेना है। वो जल शिव जी को समर्पित कर दीजिए। वो जल शिव मंदिर में ले जाकर शिवलिंग में समर्पित कर दे। इस जल को एक पात्र में इकट्ठा करके घर लाना है।
कुछ समय पंद्रह से बीस मिनट उस पानी को अपने शरीर पे लगा के बैठ जाना है। जिस जगह पर दाद खुजली है उस जगह पे लगा कर बैठ जाएं। जहाँ जहाँ जल लगा है वहाँ कोई वस्त्र नहीं होना चाहिए, वस्त्र हटा के जल लगाना है। दो से तीन महीने में कैसा भी त्वचा रोग होगा वो समाप्त हो जाएगा। अगर मेरे वीडियो से आप लोग को ज़रा सा भी हेल्प मिलती है तो मेरे चैनल को लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं इसी तरह के ज्ञानवर्धक वीडियोस के लिए।